नमस्कार, मैं Manoj Sahu Competition Wing के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ। छत्तीसगढ़ इतिहास की आज की हमारी नेक्स्ट सीरीज़ होने वाली है, जिस नेक्स्ट MCQ का सीरीज़ होने वाला है, ठीक है, जिसमें हमने लास्ट क्लास लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था ज़मींदारियाँ और रियासत के बारे में प्रश्नों को, ठीक है। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित प्रश्न और अठारह की क्रांति से संबंधित कुछ प्रश्नों को, ठीक है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। अठारह के विद्रोह के दौरान सोना खान के जमींदार नारायण सिंह के विद्रोह विरुद्ध निम्नलिखित जमींदारियों के जमींदारों ने अंग्रेजों की सहायता की थी। अठारह की क्रांति में सबसे महत्वपूर्ण आता है सोना खान का विद्रोह, ये हम सभी को पता है, छत्तीसगढ़ के इतिहास में इसका महत्वपूर्ण स्थान रहा है, ठीक है। सोना खान की जमींदारी, सोना खान की अगर जमींदारी की बात करें, उसकी हिस्ट्री की बात करें, तो यह जो जमींदारी थी कलचुरी शासक बाहर साय ने सैनिक सहायता के बदले बिसैया ठाकुर को प्रदान की थी। किनको प्रदान की थी? बिसैया ठाकुर को, ठीक है। इसमें कुछ फैक्ट्स है सोना खान की जमींदारी से रिलेटेड जो आप लोगों को याद में रखना, याद रखना है, ठीक है। सोना खान की, सोना खान जमींदारी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इस जमींदारी को किसको प्रदान किया गया था सबसे पहले? बिसैया ठाकुर को, बिसैया ठाकुर को। दूसरा महत्वपूर्ण चीज ये है कि किसने प्रदान किया था, तो कलचुरी शासक बाहर साय ने प्रदान किया था। और जब इनको प्रदान किया गया था तो इन, इन पर किसी भी प्रकार का कर आरोपित नहीं किया जाता था। लेकिन अठारह सौ चौवन के बाद जैसे ही ब्रिटिश गवर्नमेंट शासन में आती है, ठीक है, फिर वो क्या करती है, वो इन पर कर आरोपित करने का प्रयास करती है, जिसका विरोध कौन करते हैं? राम राय करते हैं। राम राय, आगे चलकर इनका नाम आएगा राम राय, ठीक है। ये क्या करते हैं, विरोध करते हैं आगे चलकर किसका, ब्रिटिश गवर्नमेंट का। और एक संघर्ष देखने को मिलता है अठारह सौ अठारह उन्नीस में, ठीक है, अठारह सौ अठारह उन्नीस में एक संघर्ष देखने को मिलता है, सोना खान का संघर्ष, ठीक है। अगर हम उस समय बात करें तो एक ब्रिटिश अधीक्षक रहते हैं जिनका नाम रहता है कैप्टन एगन्यू, ठीक है। कौन रहते हैं? कैप्टन एगन्यू के समय सोना खान का एक संघर्ष देखने को मिलता है, किनके द्वारा? राम राय के द्वारा। क्यों किया जाता है? क्योंकि कर आरोपित कर रहे होती है, कर आरोपित कर रहे होते हैं ब्रिटिश गवर्नमेंट, ठीक है। ये तो हो गई हिस्टोरिकल चीजें इससे रिलेटेड। अब सबसे महत्वपूर्ण चीज ये है कि सोना खान की, सोना खान का जो विद्रोह होता है अठारह सौ सत्तावन में, उसमें क्या भूमिका रहती है शहीद वीर नारायण सिंह की और किस प्रकार से उनको यह जमींदारी मिलती है। सत्रह सौ पंचानवे में उनका जन्म होता है, किनका? शहीद वीर नारायण सिंह का, और 35 वर्ष की आयु में सोना खान की जमींदारी उनको प्राप्त होती है। ठीक है, सोना खान की जमींदारी जब प्राप्त होती है तो बचपन से देखते आ रहे होते हैं, एक तो अंग्रेजों का शोषण, दूसरा वहाँ के साहूकारों का शोषण। तो उनके मन में शुरू से ही एक विद्रोह की भावना पनपती रहती है, किनके लिए? अंग्रेजों के लिए। तो जैसे ही उनको मिलता है सोना खान की जमींदारी, तो उनके पास कई चुनौतियाँ आती है। ठीक है, जैसे सबसे प्रमुख चुनौती आती है उस समय अठारह सौ छप्पन का अकाल। ठीक है, अठारह सौ छप्पन में भयंकर अकाल पड़ता है, जिससे उनकी जमींदारी के जो लोग रहते हैं वो काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते हैं। इसका उपाय कैसे करते हैं, उपाय निकालने के लिए क्या करते हैं वो, इसके लिए वो अपने घर के जितने भी राशन रहते हैं वो जमींदारी के लोगों को बांट देते हैं। तो जितना भी रहता है वो तो बांट बांट दिए वो, फिर जैसे ही ख़त्म होता है तो प्रयास करते हैं वो इस ब्रिटिश, जो उस समय एक ब्रिटिश अधिकारी रहते हैं, ब्रिटिश ब्रिटिश अधिकारी जिसका नाम रहता है चार्ल्स इलियट। ठीक है, क्या नाम रहता है? Charles Elliot. Charles Elliot से वो आग्रह करते हैं कि ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है, एक पत्र लिखते हैं, ब्रिटिश गवर्नमेंट हमारी जमींदारी के लोगों के लिए कुछ राशन मुहैया करवाए। लेकिन चार्ल्स एलियट इसको सिरे से नकार देता है। तो इस कारण क्या होता है, सोना खान के जो जमींदार रहते हैं वीर नारायण सिंह, इस पर गुस्सा हो जाते हैं और माखन बनिया रहते हैं, उस क्षेत्र के एक बनिया रहते हैं, उनका गोदाम लूट कर वहाँ के उनका राशन जो है किसको बांट देते हैं, लोगों को बांट देते हैं। तो वो आगे चलकर कंप्लेन कर देते हैं, फिर शहीद वीर नारायण सिंह को पकड़ने का प्रयास करते हैं चार्ल्स एलियट। ठीक है, तो यही एक प्रकार का एक घटनाक्रम है सोना खान से रिलेटेड। इसमें सबसे पहली गिरफ्तारी भी पूछा जा चुका है। तो सबसे पहली गिरफ्तारी अगर पूछा जाए शहीद वीर नारायण सिंह की, ठीक है, क्यों हुई ये तो पता चल गया, माखन बनिया के राशन गोदाम को लूटा था उन्होंने। तो 24 अक्टूबर अठारह सौ छप्पन को उनकी प्रथम गिरफ्तारी हुई थी। प्रथम गिरफ्तारी याद रखना शहीद वीर नारायण सिंह की कब हुई थी? 24 अक्टूबर अठारह सौ छप्पन को। 24 अक्टूबर अठारह सौ छप्पन को जब पहली बार गिरफ्तार होते हैं, फिर ये 10 माह तक जेल में रहते हैं और वो वहां से भाग जाते हैं। ठीक है, कौन? शहीद वीर नारायण सिंह। कहाँ से भाग जाते हैं? जेल से फरार हो जाते हैं। और अठारह सौ सत्तावन में फिर उनकी गिरफ्तारी हो जाती है 28 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को। ठीक है, तो इस समय एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये होती है कि वो जब फिर से फरार हो जाते हैं तो क्या करते हैं, लोगों को इकट्ठा करते हैं और अंग्रेजों के विरुद्ध एक विद्रोह छेड़ देते हैं, ठीक है, जिसी को, उसी को क्या नाम दिया गया रहता है, सोना खान का विद्रोह, ठीक है। और ये अठारह की क्रांति के समय हुआ था। तो इस समय कुछ जमींदारी रहती है जो अंग्रेजों का साथ दे देती है, ठीक है। हमारे यहाँ अगर देखें, पूरे भारत में भी देखें तो अंग्रेजों का किसी न किसी ज़मींदारी ने, किसी न किसी रियासत ने, किसी न किसी राजाओं ने हमेशा साथ दिया है और वो उनकी जीत का एक प्रमुख कारण रहे हैं, ठीक है। इसी प्रकार सोना खान के विद्रोह की अगर बात करें तो सोना खान के विद्रोह के समय कुछ जमींदारियां थी जिन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया था। कुछ जमींदारियां थी जिन्होंने क्या किया था, अंग्रेजों का साथ दिया था, अंग्रेजों का साथ दिया था। तो ध्यान में रखना, ये जमींदारी पूछ चुका है दो बार पेपर में, ठीक है। सबसे पहला बिलाईगढ़, दूसरा भटगांव, तीसरा कटंगी, चौथा देवरी और पांचवा जमींदार सिवरी नारायण, सिवरी नारायण, ठीक है। तो ये पांच जमींदारियां थी जिन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया था, ठीक है। तो ये नाम आप लोगों को याद रखने हैं, क्या क्या है, बिलाईगढ़, भटगांव, ठीक है, देवरी, कटंगी और सिवरी नारायण, ठीक है। तो ये पांच नाम आप लोगों को याद हो जाएगा, ठीक है। तो शुरू में तो पकड़ में नहीं आते हैं, चार्ल्स एलियट काफी प्रयास करता है शहीद वीर नारायण सिंह को गिरफ्तार करने का, लेकिन पकड़ में नहीं आते। तो क्या करता है, वो एक चाल चल देता है और वहां के जमींदारी के जो प्रमुख लोग रहते हैं उनके घरों को जला देता है। तो इन सब चीज को देखते हुए वो विवश व्यवस्थापूर्ण क्या कर देता है, आत्मसमर्पण कर देता है। कब? 2 दिसंबर अठारह को, ठीक है। 2 दिसंबर अठारह सौ ये सभी डेट्स इंपॉर्टेंट है, आपको याद ध्यान रखना है। 2 दिसंबर अठारह को आत्मसमर्पण कर देते हैं शहीद वीर नारायण सिंह। 5 दिसंबर अठारह को उन पर मुकदमा चलता है चार्ल्स एलियट की कोर्ट में और उनको फांसी की सजा दे दी जाती है। वो 5 दिसंबर को ही हो गया, 3 दिन में ही उनको फांसी की सजा सुना दी गई। फिर 10 तारीख को, 10 दिसंबर अठारह को उनको फांसी दे दी जाती है, ठीक है। तो ये पूरा घटनाक्रम रहता है, ध्यान में रखना है इसको, ठीक है। 10 दिसंबर अठारह को ये डेट भी पूछा जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये पूरा विद्रोह होता है। तो यहाँ पर जो प्रश्न पूछा जा रहा है, अठारह के विद्रोह के दौरान सोना खान के जमींदार शहीद वीर नारायण सिंह के विरुद्ध निम्नलिखित में से कौन से जमींदारी ने सहायता करी थी? तो भटगांव, छुई खदान, देवरी और केंदा। तो यहाँ पे छुई खदान नहीं आएगा और केंदा भी नहीं आएगा, ठीक है। भटगांव और देवरी 1 और 3 इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी, ठीक है। इसी प्रकार आप लोगों को बनाना है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
छत्तीसगढ़ के पहले शहीद वीर नारायण सिंह को कब फांसी दी गई? ठीक है, ये मैंने अभी बताया थोड़ी देर पहले। आपके पास विकल्प है 12 नवंबर अठारह 19 दिसंबर अठारह या फिर 10 अक्टूबर अठारह या फिर 10 दिसंबर अठारह तो क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? इसका सही आंसर हो जाएगा 10 दिसंबर अठारह को इनको फांसी दी गई थी। ठीक है, फिर अपन आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। इस राज्य के सैनिक विद्रोह अठारह के नेता हनुमान सिंह ने किस अंग्रेज़ अधिकारी की हत्या की थी? आपके पास विकल्प है सिडविल, इलियट, सैंडिस और स्मिथ। ठीक है तो इसका सही आंसर मैं बता देता हूँ अभी। सिडविल, सार्जेंट सिडविल की हत्या की थी। सार्जेंट सिडविल की हत्या की थी किसने? हनुमान सिंह ने। अब ध्यान देना, जो अठारह या अंठावन में जो सैन्य विद्रोह हुआ था, उससे क्या क्या प्रश्न बन सकते हैं, वो हम देखने का प्रयास करते हैं। ठीक है, सैन्य विद्रोह से रिलेटेड क्या क्या चीजें हैं जो आप लोगों को जाननी जरूरी है। सैन्य विद्रोह, ये विद्रोह कब हुआ है? एग्जैक्ट अठारह में हुआ है। ठीक है, ये महत्वपूर्ण चीज जो आपको याद रखनी है। दूसरा, इसका नेतृत्व किसने किया था? हनुमान सिंह ने। हनुमान सिंह ने। ठीक है, और इसमें हत्या किसकी की गई थी? अंग्रेज अधिकारी कौन था? सार्जेंट सिडविल। ठीक है, तो ये तीन चीजें हो गई। फिर आप आपको जानना जरूरी है हनुमान सिंह से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स। इसमें ऐसा प्रश्न भी पूछा जाता है कि हनुमान सिंह जो है कौन सी बटालियन के सैनिक थे? कौन सी बटालियन के सैनिक थे? तो तीसरी बटालियन के सैनिक थे वो। ठीक है, तीसरी बटालियन के सैनिक थे। दूसरा महत्वपूर्ण फैक्ट ये ये है कि ये बैसवाड़ा के राजपूत थे, बैसवाड़ा के राजपूत थे। फिर तीसरा इंपॉर्टेंट चीज ये है हनुमान सिंह के हनुमान सिंह के बारे में, इनको छत्तीसगढ़ का मंगल पांडे भी कहा जाता है, छत्तीसगढ़ का मंगल पांडे। ठीक है, क्या क्या याद रखना है? तीसरी बटालियन के सैनिक थे हनुमान सिंह, बैसवाड़ा के राजपूत थे हनुमान सिंह, छत्तीसगढ़ का मंगल पांडे भी किनको कहा जाता है? तो हनुमान सिंह को कहा जाता है। ये इतनी चीजें याद हो गई। अब इसमें तीन डेट्स याद रखनी है, सबसे महत्वपूर्ण चीजें, 18 जनवरी, 20 जनवरी और 22 जनवरी। ये तीनों दो डेट्स इसलिए याद रखने हैं, ये सभी अठारह है ना।
ये तीनों डेट्स में क्या क्या हुआ है वो अब देखते हैं हम। 18 जनवरी अठारह को हनुमान सिंह ने मेजर सार्जेंट सार्जेंट सिडवेल की हत्या की थी। ठीक है, ये कब, कौन सी डेट थी? 18 जनवरी की, जब उन्होंने अंग्रेज़ अधिकारी की हत्या की। 20 जनवरी को क्या करते हैं? 20 जनवरी को वो चार्ल्स एलियट को भी मारने का प्रयास करते हैं, लेकिन वो उसमें असफल रहते हैं। तो ये भी डेट पूछा जा सकता है। चार्ल्स एलियट को मारने का प्रयास कब किया गया? 20 जनवरी अठारह को। फिर तीसरा डेट इंपॉर्टेंट है 22 जनवरी अठारह 22 जनवरी अठारह को क्या हुआ था? हनुमान सिंह के साथ में सत्रह अन्य सहयोगी थे, ठीक है, उनको गिरफ़्तार कर लिया गया और उनको फांसी की सजा दे दी गई, ठीक है। वो कब हुआ? 22 जनवरी अठारह को। तो इसमें तीन डेट्स इंपॉर्टेंट है। क्या क्या याद रखना है? सैन्य विद्रोह के नेतृत्वकर्ता हनुमान सिंह, दूसरा किसकी हत्या की गई? सार्जेंट सिडवेल की हत्या की गई, तीसरी बटालियन के ये सैनिक थे, बैसवाड़ा के राजपूत थे, छत्तीसगढ़ का मंगल पांडे, और 18, 20 और 22 जनवरी, ये तीनों डेट्स आप लोगों को याद रखने हैं। तो इतनी चीजें याद रखनी है यहाँ से, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए सार्जेंट सिडविल, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, चौथा प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में अठारह में हुए सैन्य विद्रोह के संबंध में हनुमान सिंह के सत्रह साथियों को निम्नलिखित में से किस स्थिति को फांसी दी गई थी? यह भी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया। तो क्या आ जाएगा इसका सही आंसर? क्या होना चाहिए इसका सही आंसर? 18 जनवरी अठारह 20 जनवरी अठारह 22 जनवरी या 24 जनवरी? तो कब फांसी दी गई? 22 जनवरी अठारह को इनको फांसी दी गई, ठीक है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तीन डेट याद रखने हैं आपको। 18 जनवरी को क्या हुआ? सार्जेंट सिडविल की हत्या, 20 जनवरी को चार्ल्स इलियट को मारने का प्रयास, और 22 जनवरी को क्या हुआ? 17 उनके सहयोगी को फांसी दे दी गई, ठीक है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है यहाँ पर, छत्तीसगढ़ के रायपुर में जनवरी अठारह में सैनिक म्यूटिनी हुई थी, वे कौन सी रेजिमेंट से संबंधित थे? अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था कि जो अठारह का जो सैन्य विद्रोह हुआ था उसमें हनुमान सिंह कौन सी रेजिमेंट के हिस्सा थे? तीसरी भारतीय रेजिमेंट, पांचवी मद्रास रेजिमेंट, दूसरी मद्रास रेजिमेंट या सातवीं पंजाब रेजिमेंट? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, पहली भारतीय, माफ कीजिएगा, तीसरी भारतीय रेजिमेंट, पहले ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा।
फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। उदयपुर जागीर के नरेश शिवराज सिंह ने अंग्रेजी राज्य के विरुद्ध विद्रोह किया था। इस विद्रोह ने विद्रोह के लिए उन्हें किसने प्रेरित किया था? ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा एग्जाम में। तो इसका सही आंसर मैं बता देता हूं, इसका सही आंसर हो जाएगा सुरेंद्र साय। क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? सुरेंद्र साय। अब जान लेते हैं कि उदयपुर के विद्रोह में हुआ क्या था। उदयपुर के विद्रोह से रिलेटेड क्या क्या चीजें आप लोगों को याद रखनी है। उदयपुर का विद्रोह कब हुआ है? तो ये अठारह में ही हुआ है, ठीक है। उदयपुर का विद्रोह किस कारण होता है, इसका रीजन क्या रहता है? 1818 में अप्पा साहब ने संधि की थी, हम सभी को पता है, अंग्रेजों के साथ में, ठीक है। तो उस संधि के तहत जो उदयपुर वाला क्षेत्र है वो किसको दे दिया गया था? ब्रिटिश गवर्नमेंट को दे दिया गया था। ब्रिटिश गवर्नमेंट को जब दिया गया तो उदयपुर के जो राजा रहते हैं, राजा कौन रहते हैं? कल्याण सिंह, ठीक है। राजा कल्याण सिंह रहते हैं और उनके दो भाई रहते हैं, शिवराज सिंह और धीराज सिंह, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, वो इस संधि का विरोध करते हैं। क्यों? क्योंकि वो ब्रिटिश गवर्नमेंट के अधीन नहीं रहना चाहते हैं, ठीक है। तो क्या होता है, जब वो विरोध करते हैं तो ब्रिटिश गवर्नमेंट कुछ ना कुछ एक्शन लेगी। तो वो क्या करती है, इन तीनों के ऊपर मानववध का आरोप लगाकर गिरफ्तार कर लेती है। किनको किनको? कल्याण सिंह, तीन नाम आप लोगों को याद रखने हैं यहाँ पे, कल्याण सिंह, दूसरा नाम है शिवराज सिंह और तीसरा नाम क्या है? धीराज सिंह। इन तीनों को गिरफ्तार कर लेते हैं मानववध का आरोप लगाकर। कौन? British government. फिर क्या होता है, उदयपुर की जो जनता रहती है वो इनको छुड़वा लेती है और फिर से कल्याण सिंह को राजा बना देती है। लेकिन कुछ दिन बाद कल्याण सिंह और धीराज सिंह दोनों की मृत्यु हो जाती है। तो किनको मिल जाता है जो क्षेत्र रहता है वो शिवराज सिंह को मिल जाता है। लेकिन शिवराज सिंह के पास भी ज्यादा दिन तक ये जो राज्य है वो ज्यादा दिन तक नहीं रहता। अंग्रेज जो है रायगढ़ के जो राजा रहते हैं उनके साथ में मिलकर इनको हटा देते हैं और इनको गिरफ्तार करके कहाँ भेज देते हैं, शिवराज सिंह को काला पानी की सजा में डाल डाल देते हैं। तो काला पानी की सजा किनको हो रही है? शिवराज सिंह को काला पानी की सजा हो रही है, काला पानी की सजा। और अंत में जो उदयपुर का जो क्षेत्र रहता है, उदयपुर जमींदारी जो रहती है वो किनको दे दिया जाता है? ये दे दिया जाता है सरगुजा रियासत को। सरगुजा रियासत को दे दिया जाता है, जहां के राजा रहते हैं बिंदेश्वरी सिंहदेव।
इनको दे दिया जाता है, ठीक है, जो उदयपुर जमींदारी रहती है वो। तो इतनी चीजें आप लोगों को यहाँ से याद रखनी है। कब हुआ? अठारह में हुआ। तीन लोग रहते हैं यहाँ पे, कल्याण सिंह राजा रहते हैं, उनके भाई शिवराज सिंह और धीराज सिंह की भी भूमिका भी देखने को मिलेगी, ठीक है। तो इसको, इनको मानववध का आरोप लगाकर गिरफ्तार कर लिए। फिर क्या हुआ, जो उदयपुर की जनता थी उन्होंने इनको छुड़ा लिया और फिर से राजा बन जाते हैं कल्याण सिंह और धीराज सिंह। इसके बाद कुछ दिनों पश्चात इनकी मृत्यु हो जाती है और राजा बनते हैं शिवराज सिंह। लेकिन शिवराज सिंह को रायगढ़ के जो राजा रहते हैं उनकी सहायता से इनको पद से हटा देते हैं और इनको गिरफ्तार करके कहाँ डाल देते हैं, काला पानी की जेल में डाल देते हैं, जो कि अंडमान निकोबार में है। फिर जो जमींदारी जो रहती है उदयपुर की वो किनको दे देते हैं, सरगुजा रियासत को दे देते हैं, ठीक है, जहाँ के राजा रहते हैं बिंदेश्वरी सिंहदेव। तो इतनी चीजें आप लोगों को याद रखनी है। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि शिवराज सिंह को, शिवराज सिंह को जब मिलता है ये राज्य तो कौन उकसाते हैं, तो उनको उकसाते हैं सुरेंद्र साय, ठीक है। सुरेंद्र साय का नाम आप लोग देखने को मिलेगा। सुरेंद्र साय कौन रहते हैं, संबलपुर विद्रोह के नेतृत्व करता रहते हैं, संबलपुर विद्रोह, ये भी अठारह में ही हुआ है। देखिए संबलपुर का विद्रोह आप लोगों को जस्ट देखने को मिलेगा सोना खान के विद्रोह के बाद में। सुरेंद्र साय शहीद वीर नारायण सिंह का भी मदद किए रहते हैं उस विद्रोह में, ठीक है। तो आगे चलकर सुरेंद्र, सुरेंद्र साय की सहायता कौन करते हैं, वीर नारायण सिंह के पुत्र रहते हैं, ठीक है, वो इनकी गोविंद सिंह, वो इनकी सहायता करते हैं, ठीक है, संबलपुर के विद्रोह में। ये एक संबलपुर के विद्रोह में सुरेंद्र साय की भी गिरफ्तारी हो जाती है और उनको असीरगढ़ किले में डाल दिया जाता है, ठीक है। तो उनको देख लेंगे डिटेल में, फिलहाल अभी यहाँ पे याद रख लीजिए सुरेंद्र साय ने इनको जो शिवराज सिंह हैं उनको उकसाने का प्रयास किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ से। किसानों से ली जाने वाली बेगारी की प्रथा के विरुद्ध छत्तीसगढ़ में सबसे पहले किसने आवाज उठाई थी? ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। पंडित सुंदरलाल शर्मा ने, नथुजी जगताप ने, सेवता ठाकुर ने या फिर बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव ने, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर है सेवता ठाकुर। ध्यान में रखना, यह जो आंदोलन है वो राजनांदगांव में हुआ था। कहाँ हुआ था? राजनांदगांव में हुआ था। बेगारी प्रथा का आंदोलन अगर पूछा जाए सेवता ठाकुर ने किया था और वो कहाँ किया था, तो राजनांदगांव में किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
एक तरफ दिया गया है समाचार पत्र और दूसरी तरफ दिया गया है वो कहाँ से थी, कहाँ पे कहाँ से संबंधित थी, ठीक है। और कुछ संस्थाएं भी दी गई है, जैसे छत्तीसगढ़ मित्र, बुद्धि प्रकाश सभा, सरस्वती पुस्तकालय और आनंद समाज पुस्तकालय, ठीक है। रायपुर, बिलासपुर, पेंड्रा और राजनांदगांव दिया गया है। तो छत्तीसगढ़ मित्र प्रकाशित होता था बिलासपुर से, ठीक है। कहाँ से होता था? पेंड्रा रोड बिलासपुर से होता था। तो इसका क्या हो जाएगा? ए का दो हो जाएगा। बुद्धि प्रकाश सभा, बुद्धि प्रकाश सभा कहाँ से थी? माफ कीजिएगा, छत्तीसगढ़ मित्र पेंड्रा से प्रकाशित होता था। बुद्धि प्रकाश सभा बिलासपुर से संबंधित है, ठीक है। तो ए का क्या हो जाएगा? तीन हो जाएगा। ए का तीन, बी का क्या हो जाएगा? बी का हो जाएगा दो। सरस्वती पुस्तकालय कहाँ से, सरस्वती पुस्तकालय की स्थापना कहाँ की गई थी? तो राजनांदगांव में की गई थी। तो सी का हो जाएगा चार और डी आनंद समाज पुस्तकालय कहाँ कहाँ पे है? तो रायपुर में है, ठीक है। तो तीन दो चार एक इसका सही आंसर हो जाएगा, तीन दो चार एक, ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। देखिए छत्तीसगढ़ मित्र ये 1900 में प्रकाशित हुआ था, 1900 से 1902, तीन वर्षों तक लगभग इनका प्रकाशन हुआ था छत्तीसगढ़ मित्र का। किसने किया था इनका प्रकाशन? तो माधवराव सप्रे ने किया था। इसमें सहयोगी कौन कौन थे? तो वामन राव लाखे और दूसरा कौन? दूसरा रामराव चिंचोलकर, ठीक है। दोनों नाम आप लोगों को याद रखना है छत्तीसगढ़ मित्र से संबंधित। 1900 में प्रकाशन हुआ और सहयोगी कौन थे? आ, किसने किया संपादन? तो माधवराव सप्रे ने किया और सहयोगी थे रामराव चिंचोलकर और दूसरा नाम वाम, वामन राव लाखे या वामन बलीराम लाखे, इनका पूरा नाम था। बुद्धि प्रकाश सभा, बुद्धि प्रकाश सभा जो है जागृति, राष्ट्रीय जागृति लाने हेतु कुछ संस्थाएं स्थापित की गई थी, उनमें से एक था बुद्धि प्रकाश सभा। ये कहाँ पे स्थापित किया गया था? तो ये बिलासपुर में स्थापित किया गया था। सरस्वती पुस्तकालय और सरस्वती पुस्तिका, दो चीजें आप लोगों को याद रखनी है। सरस्वती पुस्तकालय कहाँ पे है? राजनांदगांव में। और सरस्वती पुस्तकालय इसकी स्थापना किसने किया था अगर पूछा जाए तो किसने किया था? ठाकुर प्यारेलाल ने, प्यारेलाल ने, ठीक है। राजूलाल शर्मा और छबीलाल चौबे इसके सहयोगी थे, ठीक है। राजूलाल शर्मा और छबीलाल चौबे इसके सहयोगी थे। ठाकुर प्यारेलाल ने स्थाप, स्थापित किया था इसको। लेकिन अगर पूछेगा सरस्वती पत्रिका, सरस्वती पत्रिका का संपादन कौन करते थे? तो पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी करते थे, ध्यान में रखना। आनंद समाज पुस्तकालय, ठीक है, ये कहाँ है? रायपुर में है। इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन बनते हैं बहुत ज्यादा, वो हम देखेंगे आगे चलकर, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं।
एक तरफ दिया गया है पत्र, दूसरी तरफ दिया गया है कब वो पत्र पत्रिका, और दूसरी तरफ दिया गया है कि वो संपादन कब किस वर्ष हुआ है। ठीक है, तो बताने का प्रयास करेंगे इसको। पहला ऑप्शन है हिंद केसरी समाचार पत्र का प्रकाशन, आपके पास दिया गया है 1900, सन 1900 में हुआ था। राजनांदगांव में सरस्वती पुस्तकालय की स्थापना 1907 दिया गया है। छत्तीसगढ़ मित्र समाचार पत्र का प्रकाशन 1908 दिया गया है यहाँ पे। और प्रांतीय कांग्रेस के तृतीय सत्र का रायपुर में आयोजन कब हुआ था? 1909 में। ठीक है, तो इसको बताइए कब कब किया गया था इसका संपादन। ठीक है, क्या होना चाहिए इसका सही उत्तर? देखिए, हिंद केसरी समाचार पत्र का प्रकाशन, ये हिंद केसरी समाचार का प्रकाशन हुआ था 1907-8 में, 1907-8 के मध्य हुआ था। ठीक है, तो इसका आंसर एक्चुअल में 1908 लिया गया है पुत्र जो प्रश्न आया था उसमें। राजनांदगांव में सरस्वती पुस्तकालय की स्थापना, ठीक है, छत्तीसगढ़ मित्र समाचार समाचार पत्र का प्रकाशन, इसको हमने थोड़ी देर पहले देखा, 1900 में इसका प्रकाशन हुआ था। ठीक है, और प्रांतीय कांग्रेस के तृतीय सत्र का रायपुर में आयोजन ये 1907 में हुआ था। राजनांदगांव में सरस्वती पुस्तकालय की स्थापना हुई थी 1909 में, इसका सही आंसर हो जाएगा। तो क्या हो जाना चाहिए इसका सही आंसर? ए का हो जाएगा आपका तीन, बी का हो जाएगा आपका चार, ए का तीन, बी का चार हो जाएगा। ठीक है, और छत्तीसगढ़ मित्र का संपादन एक हो जाएगा, सी का एक और डी का दो, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ रहा है? अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा था सरस्वती पुस्तकालय किसने स्थापित किया था, ठाकुर प्यारेलाल ने। अब यहाँ पे एक चीज और हमने पढ़ लिया कि कब स्थापित हुआ था, तो सन 1909 में स्थापित हुआ था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। राजनीतिक जागरण के लिए छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले में 1870 ईस्वी से 1900 ईस्वी के बीच निम्नलिखित में से किन सामाजिक तथा साहित्यिक संस्थाओं का गठन किया गया था? राजनीतिक जागृति, राष्ट्रीय जागृति एवं जन जागृति के लिए सात से आठ प्रमुख संस्थाएं स्थापित की गई थी। कुछ संस्थाएं रायपुर में स्थापित की गई थी और कुछ संस्थाएं कहाँ पे स्थापित की गई थी? बिलासपुर में स्थापित की गई थी। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है रायपुर जिले में कौन-कौन सी संस्थाएं स्थापित की गई थी 1870 से 1900 के मध्य में। ठीक है, आपके पास ऑप्शन दिया गया है Malini reading club, Buddha Prakash club, कवि समाज या बाल समाज। ठीक है, तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ जो लिस्ट है वो आप लोगों को कौन-कौन से नाम याद रखने हैं। तो सबसे पहले याद रखना रायपुर जिले का, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें सबसे पहला नाम आता है वाद विवाद समिति। वाद विवाद समिति।
कब बना था ये? तो यह बनाया गया था अठारह में। और डेट्स के साथ याद रखना है क्योंकि आपको डेट्स के साथ पूछा गया 1870 से 1900 के मध्य, ठीक है। दूसरा यहाँ पे याद रखना, लाइब्रेरी एवं scientific society, scientific scientific society ये स्थापित हुआ था 1870 में, ठीक है। तीसरा याद रखना, Malini reading club, Malini reading club ये हुआ था 1891 में, क्लियर। फिर चौथा याद रखना, पीपल्स टीचर्स एसोसिएशन, एसोसिएशन ये कब बना? अठारह सौ चौरानवे में, ठीक है। और एक नाम याद रख लेना आप लोग, कवि समाज, ठीक है, ये लगभग बना था 1899 के आसपास, ठीक है। तो और बाल समाज भी था यहाँ पे, बाल समाज, इसका डे, इसके डेट के बारे में जानकारी प्राप्त नहीं होती है, ठीक है। तो क्या क्या याद रखना है रायपुर जिले से? वाद विवाद समिति, library and scientific society, Malini reading club, people's teachers teachers association जो 1894 में स्थापित हुआ था, फिर कवि समाज और बाल समाज, ठीक है। इतनी चीजें हो गई कहाँ पे? रायपुर में। अब देख लेते हैं बिलासपुर में। तो बिलासपुर में सबसे पहला याद रखना बुद्धि प्रकाश सभा, बुद्धि प्रकाश सभा, बुद्धि प्रकाश सभा, ठीक है। दूसरा है यहाँ पे बंगाल नागपुर रेलवे संघ, ठीक है, ये भी बना था। बंगाल नागपुर रेलवे संघ कहाँ पे बना था? बिलासपुर में ही बना था, ठीक है। तो दो चीजें आप लोगों को याद रखना है बिलासपुर क्षेत्र से। यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है? रायपुर का पूछा जा रहा है, तो मालिनी रीडिंग क्लब बिल्कुल सही है। बुद्धि प्रकाश क्लब एक्चुअल में बिलासपुर का था, तो ये एलिमिनेट हो जाएगा। कवि समाज और बाल समाज ये भी रायपुर से संबंधित है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, सी और डी, ठीक है। क्या हो जाएगा? ए, सी और डी, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, यह पूछा जा रहा है। तीन कथन दिए गए हैं आपको। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अठारह सौ इक्यावन इक्यानवे का नागपुर अधिवेशन छत्तीसगढ़ में राजनीतिक चेतना के विकास का एक कारक था। इस अधिवेशन में छत्तीसगढ़ के 200 से अधिक लोगों ने भाग लिया था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता मद्रास के वकील पी आनंद चार्लू ने किया था। ठीक है, तो यहाँ पे पूछा जा रहा है अठारह सौ इक्यानवे से इक्यानवे के अधिवेशन से रिलेटेड क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे अठारह सौ पचासी में जब कांग्रेस का गठन होता है तो लगातार अधिवेशन देखने को मिलेंगे हर एक वर्ष में, ठीक है। और उन अधिवेशनों में शुरुआती अगर अधिवेशन देखें तो यहाँ से अधिवेशन से रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं छत्तीसगढ़ के, छत्तीसगढ़ से संबंधित भी। जैसे अठारह सौ पचासी में कांग्रेस का गठन हुआ था तो वहाँ पे जब अधिवेशन हुआ तो वहाँ पे छत्तीसगढ़ के कोई भी लोग शामिल नहीं हुए थे। छियासी में भी शामिल नहीं हुए कोई, सत्यासी में भी शामिल नहीं हुए, अट्ठासी में भी नहीं हुए, नवासी में शामिल होते हैं कुछ लोग, ठीक है। वो 212 लोग शामिल होते हैं, लेकिन वो मध्य प्रांत और बरार के लोग होते हैं, छत्तीसगढ़ के, केवल छत्तीसगढ़ के नहीं रहते, ठीक है। उसमें किसका किसका नाम आता है, उसमें सीएम ठक्कर का नाम आता है, माधव राव सप्रे का नाम आता है, ठीक है। इस प्रकार से कुछ लोगों का नाम आप लोगों को देखने को मिलेगा, वामन राव लाखे का भी नाम उसमें देखने को मिलेगा। इसी प्रकार अठारह सौ इक्यानवे में जब नागपुर में अधिवेशन हुआ था तो वहां पे भी वामन राव लाखे, ठीक है, माधव राव सप्रे और एक और नाम है वामन राव लाखे, माधवराव सप्रे और सीएम ठक्कर, ये सभी जो है, और बद्रीनाथ साव, इन लोग भी देखने को मिलते हैं, वहां पे भाग लेने के लिए जाते हैं। लेकिन यहाँ पे जो दूसरा कथन लिखा हुआ है, राष्ट्र छत्तीसगढ़ में राजनीतिक चेतना के विकास का एक महत्वपूर्ण कारक था, ये भी बिल्कुल सही कथन है। क्यों? क्योंकि अठारह सौ इक्यानवे में हम सभी जानते हैं कि शुरुआती दौर में ये बनाया क्यों गया था ये संस्था, राजनीतिक चेतना लाने के लिए। तो इसमें भाग लेने के लिए जो छत्तीसगढ़ के लोग गए थे उसका उसका क्या प्रभाव हुआ, उससे छत्तीसगढ़ के लोगों में राजनीतिक चेतना में वृद्धि हुई। तो ये आप लोग इसको समझ के बना सकते हो, पहला ऑप्शन। दूसरा जो कथन दिया गया है कि इस अधिवेशन में छत्तीसगढ़ के 200 से अधिक लोगों ने भाग लिया, ये बिल्कुल गलत कथन है। केवल छत्तीसगढ़ के लोग 200 लोग यहाँ पे उतने एक्टिव नहीं थे कि 200 लोग जाके वहाँ पे भाग ले सके, तो ये बिल्कुल गलत कथन है ये, ठीक है। इस प्रकार की कोई जानकारी हमें इतिहास में नहीं मिलती कि 200 लोगों ने वहां पे भाग लिया था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता मद्रास के वकील पी आनंद चार्लू ने किया था, ये भी बिल्कुल सही कथन है, ठीक है। और इसमें महिलाओं ने सबसे पहली भागीदारी की थी इस अधिवेशन में। इस अधिवेशन की एक खास बात ये रही है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक और तीन, इसका सही आंसर है ऑप्शन डी।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सूरत कांग्रेस 1907 में छत्तीसगढ़ का प्रतिनिधित्व किसने किया था? सूरत अधिवेशन बहुत ही महत्वपूर्ण है अगर इंडियन हिस्ट्री की बात करें, क्योंकि सूरत अधिवेशन में ही कांग्रेस का विभाजन हो जाता है और दो दल में कांग्रेस बढ़ जाती है, एक तरफ नरम दल और दूसरी तरफ गरम दल। ठीक है, लेकिन यहाँ पे पूछा जा रहा है कि सूरत अधिवेशन जब हुआ था 1907 में, तो छत्तीसगढ़ के कौन से नेता थे जिन्होंने पूरे छत्तीसगढ़ का प्रतिनिधित्व किया था? तो यहाँ पे आपके पास विकल्प है सुंदरलाल शर्मा जी, पंडित रविशंकर शुक्ल जी, लोचन प्रसाद पांडे जी या श्री नारायण राव मेघावाले जी। ठीक है, तो यहाँ पे बताना है आपको सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर है पंडित सुंदरलाल शर्मा। 1906 में सबसे पहली बार पंडित सुंदरलाल शर्मा कांग्रेस के सदस्य बने। ठीक है, ध्यान देना, 1906 में 1906 में ये कांग्रेस के सदस्य बने और ये पहले छत्तीसगढ़िया थे जो कांग्रेस के सदस्य बने थे। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज ये, 1907 में इन्होंने छत्तीसगढ़ का क्या किया, प्रतिनिधित्व किया सूरत अधिवेशन में। दूसरा महत्वपूर्ण चीज ये है सुंदरलाल शर्मा के बारे में अगर स्टार्टिंग की बात करें, इससे रिलेटेड भी बहुत सारी फैक्ट है जो आप लोगों को जानना है, लेकिन यहाँ पे दो चीजें हैं जो आप लोगों को जानना जरूरी है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, मध्य प्रांत और बरार प्रांतीय राजनीतिक परिषद के निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में प्रथम बार नरमपंथियों और गरमपंथियों के बीच में फूट के लक्षण प्रकट हुए? ठीक है, आपके पास विकल्प है रायपुर अधिवेशन 1907, जबलपुर अधिवेशन 1909, सागर अधिवेशन 1911 या नागपुर अधिवेशन 1915। देखिए, मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि 1907 का सूरत अधिवेशन कांग्रेस के विभाजन के नाम के लिए जाना जाता है, क्योंकि कांग्रेस का दो भागों में विभाजन हो गया था, नरम दल और गरम दल। ठीक है, उसी का प्रभाव छत्तीसगढ़ में भी देखने को मिला। लेकिन छत्तीसगढ़ में किस सम्मेलन में यह प्रभाव देखने को मिला? तो यह जो था रायपुर अधिवेशन 1907 में। देखिए, प्रांतीय जिस प्रकार से कांग्रेस का अधिवेशन होता था राष्ट्रीय स्तर पर, उसी प्रकार से सभी प्रांत में प्रांतीय स्तर पर सम्मेलन होते थे, जिनको कहा जाता था प्रांतीय सम्मेलन। तो प्रांतीय सम्मेलन, तीसरा प्रांतीय सम्मेलन हुआ था छत्तीसगढ़ का 1907 में, जिसमें कांग्रेस, छत्तीसगढ़ के कांग्रेस भी दो भागों में बट गए थे, एक तरफ नरम दल वाले और दूसरी तरफ गरम दल वाले। तो इससे रिलेटेड दो तीन प्रश्न है जो आप लोगों को पूछे जाते हैं पेपर में। प्रांतीय सम्मेलन 1907। कुल मिलाकर तीन प्रांतीय सम्मेलन हुए हैं, दो प्रांतीय सम्मेलन इसके पहले भी हुए हैं, ठीक है। एक हुआ है 1903 में और दूसरा हुआ है 1906 में, ठीक है। ये ये लेकिन उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तृतीय प्रांतीय सम्मेलन 1907 का सम्मेलन, ठीक है। क्या हुआ है इसमें, इसमें क्या होता है, इस सम्मेलन की अध्यक्षता भी याद रख लेना। अध्यक्षता किसने की थी? तो केलकर साहब ने की थी, ठीक है। और इसके स्वागत अध्यक्ष कौन थे? स्वागत अध्यक्ष ये थे हरि सिंह गौर जी, हरि सिंह गौर जी। इस सम्मेलन में होता क्या है, इस सम्मेलन में वंदे मातरम को, वंदे मातरम के गीत को लेकर एक विवाद हो जाता है दो गुटों के मध्य, ठीक है। एक गुट रहता है हरिशंकर सिंह गौर जी का, जिसमें शिवराम मुंजे भी रहते हैं, और दूसरे गुट में रहते हैं दादा साहब खापर्डे जी, वामन राव लाखे जी, माधव राव सप्रे जी, ठीक है, पंडित रविशंकर शुक्ल जी, इन लोग रहते हैं, ई राघवेंद्र राव जी रहते हैं, ठीक है। तो इन दोनों के मध्य जो माधवराव सप्रे, वामन राव लाखे का जो गुट रहता है, उनका ये मानना रहता है कि हम किसी भी अधिवेशन की शुरुआत वंदे मातरम की गीत से करेंगे। क्योंकि उस समय वंदे मातरम की गीत गाने भर से ही ब्रिटिश गवर्नमेंट क्या कर लेती थी, गिरफ्तार कर लेती थी। इसलिए ये नहीं चाहती थी, ये नहीं चाहते थे हरि सिंह गौर कि हम जो है इस प्रकार की कोई एक्टिविटी करें जिससे हमारे लोग जो है गिरफ्तार हो जाए। तो वो क्या करते थे, इनका विरोध करने लग गए, ठीक है। तो इस प्रकार से ये दो भागों में बढ़ जाता है, क्योंकि उन लोग क्या क्या करना चाहते थे, वंदे मातरम का, वंदे मातरम की गीत से शुरुआत करना चाहते थे, ठीक है। तो वो क्या कहलाए, वो गरम दल के नेता कहलाए उन लोग, और जो उसको नहीं समर्थन कर रहे थे उन लोग नरम दल के नेता कहलाए, जैसे हरि सिंह गौर जी नरम दल के नेता, शिवराम मुंजे जी, ठीक है। और इधर थे दादा साहब खापर्डे जी, रविशंकर शुक्ल जी, जिन लोग चाहते थे वंदे मातरम के गीत से यह जो है क्या हो, शुरुआत हो इस प्रांतीय सम्मेलन का। तो इस प्रकार से इसी सम्मेलन में भी दो भागों में बढ़ गया था। और इसमें याद रखना, इस सम्मेलन में, इस सम्मेलन के जस्ट बाद में दादा साहब खापर्डे ने एक आम सभा को संबोधित किया था हनुमान तात्यापारा में, ठीक है। तो ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है, तात्यापारा में किसने संबोधित किया था आम सभा को? दादा साहब खापर्डे ने किया था, जिनका वास्तविक नाम क्या है, गणेश कृष्ण है, ठीक है। तो ये कुछ चीजें आप लोगों को याद रखनी है। तो यहाँ से ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा आप सभी का। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथन को पढ़िए और सही उत्तर का जवाब दीजिए। तो पहला इसमें कथन लिखा गया है 20 जून 1915 को रायपुर के टाउन हॉल में छत्तीसगढ़ के लगभग 300 मालगुजारों का सम्मेलन हुआ था। इस सम्मेलन की अध्यक्षता राव साहब दानी ने की थी। सम्मेलन में राष्ट्रीय मुद्दों पर विचार विमर्श किया गया था। तो बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये पूछा जा सकता है और आगे चलकर। फिलहाल इसका सही आंसर हो जाएगा, यहाँ पे नहीं दिया गया है, उसका इसका सही आंसर है केवल एक। ठीक है, ये क्यों है मैं बता रहा हूं, इसमें एक ऑप्शन जोड़ लीजिएगा, एक सही है, केवल एक सही है। ठीक है, इसका सही आंसर है केवल एक। 20 जून 1915 को मालगुजारों का सम्मेलन हुआ, ये आप लोगों को एक डेट याद हो जाएगा। और कहां पे हुआ? रायपुर के टाउन हॉल में हुआ, ये दूसरा महत्वपूर्ण फैक्ट। इसकी अध्यक्षता किसने किया था, जो दूसरा दिया गया है, तो इसकी अध्यक्षता याद रखना यादव राव देशमुख जी ने किया था, जो कि एक जाने माने वकील थे। किसने किया था? यादव राव देशमुख ने किया था। और जो तीसरा कथन दिया गया है, ये दूसरा कथन तो गलत हो जाएगा। तीसरा कथन जो दिया गया है वो क्यों गलत है? राष्ट्रीय सम्मेलन में राष्ट्रीय मुद्दों पर विचार विमर्श किया गया, तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था इस सम्मेलन में। यह सम्मेलन आयोजित किया गया था, इसका मुख्य जो उद्देश्य था वो ये था राजस्व बिल पर विचार विमर्श करना। जो उस समय राजस्व बिल लाया गया था उस पर चर्चा करने के लिए यह जो था सम्मेलन आयोजित किया गया था। उद्देश्य क्या था? राजस्व बिल पर चर्चा पर चर्चा, ठीक है, जो कि मालगुजारों के हितों से जुड़ा हुआ था, इसलिए यह एक यह सम्मेलन किया गया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा केवल एक। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं हम। मध्य प्रांत की विधानसभा में 1913 में नागपुर एवं छत्तीसगढ़ की नगरपालिका के निर्वाचन में छत्तीसगढ़ का प्रथम सदस्य निम्नलिखित में से कौन था? 1913 में जब नगरपालिका का निर्वाचन हुआ तो उसमें छत्तीसगढ़ की तरफ से कौन चुने गए, यही प्रश्न पूछना चाह रहा है। आपके पास विकल्प है शिवदास डागा, महंत लक्ष्मी नारायण दास, नथमल मुनीम या फिर शिव प्रसाद। तो इसका सही आंसर है नथमल मुनीम, इसको याद रख लेना आप लोग। नथमल मुनीम जो है इनको चुना गया था नगर पालिका, जब नगर पालिका का जब चुनाव हुआ तो छत्तीसगढ़ के प्रथम सदस्य थे ये। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
राजनांदगांव में सरस्वती पुस्तकालय की स्थापना किसने की? ठीक है, आपके पास विकल्प है मास्टर शिवलाल, छविराम चौबे, गज्जूलाल शर्मा, ठाकुर प्यारेलाल। ये तो आप लोग आप बहुत आसानी से बता सकते हो अब इसका उत्तर। ठीक है, क्या आ जाएगा इसका सही उत्तर? इसका सही उत्तर है ठाकुर प्यारेलाल सिंह। ठीक है, ठाकुर प्यारेलाल सिंह जो है इसने स्थापना की थी। हालांकि इसमें सहयोगी थे छविराम चौबे जी और गज्जूलाल शर्मा और राजूलाल शर्मा का भी नाम आप लोगों को देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पे पूछा जा रहा है स्थापना किसने की, तो इसमें स्थापना याद रखना किसने की थी? ठाकुर प्यारेलाल जी ने की थी। ठीक है, कब की थी? तो 1909 में की थी। दो लोग आप लोगों को याद रखना है, दो लोगों के नाम। एक तो ठाकुर प्यारेलाल का नाम तो याद रखना ही है, प्यारेलाल का नाम याद रखना ही है। दूसरा राजूलाल शर्मा और छबीलाल चौबे, इनका भी नाम आप लोगों को याद रखना है। कहाँ स्थापित किया गया? तो ये भी याद रखना है, राजनांदगांव में स्थापित किया गया। ठीक, आगे बढ़ते हैं। होम रूल आंदोलन में छत्तीसगढ़ से निम्नलिखित में से किन व्यक्तियों ने सक्रिय भाग लिया था? आपके पास विकल्प है रविशंकर शुक्ल, डॉक्टर ई राघवेंद्र राव, घनश्याम सिंह गुप्त और रामगोपाल दुबे जी। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? देखिए, होम रूल आंदोलन से संबंधित कुछ प्रश्न है जो आप लोगों को पेपर में पूछा जाएगा हमेशा। होम रूल, ठीक है, तो होम रूल आंदोलन कब हुआ था एक्चुअल में? होम रूल आंदोलन हुआ था 1917 में हुआ था। ठीक है, अगर छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ में किसने आंदोलन का आंदोलन को संचालित किसने किया था? तो पंडित रविशंकर शुक्ल ने किया था, रविशंकर शुक्ल ने किया था। दूसरा महत्वपूर्ण चीज ये है सहयोगी, सहयोगी कौन-कौन थे? तो इसमें सहयोगी याद रखना लक्ष्मण, लक्ष्मण राव उदयगिरकर, ठीक है, लक्ष्मण राव उदयगिरकर, माधव प्रसाद, आ, माधव प्रसाद, ठीक है, और इसमें एक नाम आ जाएगा आप लोगों का ई राघवेंद्र राव, और एक नाम आ जाएगा घनश्याम सिंह गुप्त।
ठीक है, इन लोग प्रमुख लोग थे अगर हम लोग इसके सहयोगी की बात करें। होम रूल में टोटल कितने लोगों ने भाग लिया था, तो इसमें याद रखना निन्यानवे लोगों में भाग लिया था, जिसमें सबसे ज्यादा कहाँ के थे, जिसमें से सबसे ज्यादा थे रायपुर से। रायपुर से सबसे ज्यादा लोग इसमें शामिल हुए थे होम रूल आंदोलन की अगर बात करें तो। कुछ फैक्ट्स है जो आप लोगों को याद रखना है। पंडित रविशंकर शुक्ल ने इसका संचालन किया। सहयोगी थे लक्ष्मण राव, उदय गिरकर, माधवराव सप्रे, माधवराव सप्रे है ये, माधवराव सप्रे, ई राघवेंद्र राव, घनश्याम सिंह गुप्त, ठीक है, इन लोगों ने यहाँ पे इसका साथ दिया था, ठीक है, किसका, पंडित रविशंकर शुक्ल जी का। निन्यानवे लोग पार्टिसिपेट किए थे, सबसे ज्यादा रायपुर से थे। इसके अलावा बिलासपुर और दुर्ग से भी कुछ लोग शामिल हुए थे इसमें, ठीक है। पंडित रविशंकर शुक्ल, ई राघवेंद्र राव और घनश्याम सिंह गुप्त इसका सही आंसर है A B C, option A इसका सही उत्तर हो जाएगा। इतनी चीजें होम रूल से रिलेटेड आप लोगों को याद रखना है। इसमें ध्यान देना, एक बार प्रश्न पूछा गया था कि इसके नेतृत्वकर्ता कौन है, तो एक बार उत्तर लिया गया है सीएम ठक्कर को भी, ठीक है, किनको लिया गया है, सीएम ठक्कर को भी उत्तर लिया गया है, तो उसको ध्यान में रखना। दो बार अलग अलग प्रश्न पूछे जा चुके हैं, एक बार रविशंकर शुक्ल जी को लिया गया है और एक बार सीएम ठक्कर जी को भी लिया गया है, तो विवेक, अपने विवेक का इस्तेमाल करके वहां पर उत्तर को लगाना है आपके। अगर आपको विकल्प में रविशंकर शुक्ल नहीं दिया जा रहा है, सीएम ठक्कर को दिया जा रहा है, तो सीएम ठक्कर को लेना है उसका सही उत्तर, ठीक है। बाकी दोनों के लिए आप लोग दावा पत्ती कर सकते हो, दोनों के सोर्सेज आपको अवेलेबल है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कंडेल नहर से संबंधित है ये। निम्नलिखित में से 1920 में कंडेल गांव के किसानों का आंदोलन किया गया, ठीक है, ये आंदोलन क्यों किया गया था, ऐसा पूछना चाह रहा है प्रश्न। भूमि कर में वृद्धि, नहर कर लगाने हेतु या नहर कर के उपयोग पर जुर्माना हेतु या सिंचाई कर में वृद्धि हेतु, ठीक है, क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर? देखिए कंडेल नहर सत्याग्रह बहुत ही महत्वपूर्ण एक किसान आंदोलन है ये, ठीक है। इसमें देखते हैं हम लोग क्या क्या चीजें आप लोगों को याद रखनी है। बहुत शॉर्ट में हम लोग समझने का प्रयास करेंगे क्योंकि यहाँ पे MCQ वाली क्लास में आप लोगों को पूरी चीजें बताना पॉसिबल नहीं है। जितनी चीजें मैं बता सकता हूँ, जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, उतना मैं बताने का प्रयास कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो कंडेल नहर क्या क्या चीजें आप लोगों को इसमें याद रखना है, बहुत कम समय में पूरी स्टोरी बता पाना पॉसिबल नहीं रहता। मैं कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट्स हैं जो आप लोगों को बता रहा हूँ। एक तो ये 1920 में हुआ, ये सबसे पहला फैक्ट जो आप लोगों को याद रखना है। दूसरा, नेतृत्वकर्ता याद रखना है, तो नेतृत्वकर्ता छोटेलाल श्रीवास्तव थे।
छोटे लाल श्रीवास्तव एवं इसके भाई लालजी श्रीवास्तव। ठीक है, लालजी श्रीवास्तव। इसके अलावा जब इनकी गिरफ्तारी हो जाती है छोटे लाल श्रीवास्तव और लालजी श्रीवास्तव की, तो इसमें सुंदरलाल शर्मा, सुंदरलाल शर्मा, नारायण राव मेघावाले, ये इनके सहयोगी रहते हैं। ठीक है, कंडेल नहर सत्याग्रह के। अब ध्यान देना कि यह यह जो सत्याग्रह है वो क्यों हुआ था, इसका प्रमुख कारण क्या था? इसका प्रमुख कारण था नहर कर के उपयोग हेतु जुर्माना लगाना। एक्चुअल में कंडेल में एक जलाशय है, ठीक है, रुद्री जलाशय, उसके पानी किसान उपयोग करते हैं, ठीक है, और किसान जो है उसका उपयोग करते हैं तो उनको उसके बदले में कुछ कर चुकाना पड़, पड़ता था और ऐसा अनुबंध हर साल उनको करना पड़ता था। और यह जो अनुबंध है दस वर्षों के लिए उनको फिक्स कर, ब्रिटिश गवर्नमेंट चाहती थी कि यह अनुबंध दस वर्षों के लिए। चूंकि यह कर और जो अनुबंध था उनकी राशि बहुत ज़्यादा थी, इसलिए किसान इसका विरोध कर रहे थे कि हम इतनी अधिक राशि नहीं दे सकते। तो क्या करती है जो ब्रिटिश गवर्नमेंट रहती है, वो धोखेबाज तो रहती है, चालबाज रहती है सबसे बड़ी। तो वो क्या करती है, बिना किसानों की मांग के पानी जो है उनके खेतों में छोड़ देती है और दूसरे दिन यहाँ आरोप लगा लेती, आरोप लगा देती है कि इन्होंने पानी की चोरी की है। और इस आरोप के आधार पर वो कुछ लोगों को क्या करती है, गिरफ्तार कर लेती है और चार हजार तैंतीस रुपए का जुर्माना लगा देती है किसानों के ऊपर। कितना का लगा देती है, चार हजार तैंतीस रुपए का जुर्माना लगा देती है किन पर, किसानों के के ऊपर। तो यह राशि बहुत ज़्यादा थी, किसान इसको देने में समर्थ नहीं थे। तो क्या करते हैं वो, इनका विरोध करते हैं और विरोध की शुरुआत करते हैं छोटे लाल श्रीवास्तव जी और लालजी श्रीवास्तव, दोनों भाई रहते हैं वो। इनको गिरफ्तार कर लिया जाता है ब्रिटिश गवर्नमेंट द्वारा और उनके बाद इसका नेतृत्व करते हैं पंडित सुंदरलाल शर्मा, नारायण राव मेघावाले जी। ठीक है, तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आप लोगों को कंडेल नहर से याद रखना है। इसके बाद क्या होता है, ये लोग सफलतापूर्वक संचालन कर रहे होते हैं, लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट इनकी बातों को नहीं मानती है, उन पर जुर्माना जो रहती है और जो जो टैक्स रहती है उनको वापस नहीं लेती है। तो सुंदरलाल शर्मा जी क्या करते हैं, वो यह प्रयास करते हैं कि महात्मा गांधी इस सत्याग्रह में शामिल हो जाए और वो 2 दिसंबर 2 दिसंबर 1920 को महात्मा गांधी से मिलने कहाँ चले जाते हैं, कलकत्ता चले जाते हैं। वहाँ पे अधिवेशन में भाग लेने के लिए महात्मा गांधी गए रहते हैं, तो उनको बुलाने के लिए सुंदरलाल शर्मा जी कलकत्ता चले जाते हैं। और जैसे ही ब्रिटिश गवर्नमेंट को यह पता चलता है कि महात्मा गांधी जी इस नेतृत्व, इस आंदोलन का हिस्सा बनने वाले हैं, वो तुरंत जो कर रहते हैं उनकी राशि को माफ़ कर देते हैं और जो जुर्माना लगाए रहते हैं उसको भी माफ़ कर देते हैं। महात्मा गांधी के आने से पहले ही ना वो इतने डर जाते हैं कि यह अगर महात्मा गांधी यहाँ पे आएँगे तो यह आंदोलन जो है क्या हो जाएगा, राष्ट्रव्यापी हो जाएगा। ठीक है, इससे ब्रिटिश गवर्नमेंट को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता था, तो उस चीज़ से बचने के लिए वो इन लोगों की बातें स्वीकार कर लेते हैं। तो यह एक सफल आंदोलन था, इस प्रकार से इसको समझ सकते हैं। और फाइनली जो है 1920 में जब महात्मा गांधी यहाँ पे आते हैं तो यहाँ की लोगों को, जनताओं को, जनता को वो काफ़ी ज़्यादा प्रोत्साहित करते हैं कि आपके प्रयासों से यहाँ पर यह जो सत्याग्रह है वो सफलतापूर्वक संचालित हुआ। और ये छोटे-छोटे सत्याग्रह है जिन्होंने राष्ट्र के स्वतंत्रता आंदोलन में काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है और लोगों को जोड़ने का भी प्रयास किया है इन, इन सभी आंदोलनों ने। ठीक है, तो इसको ध्यान में रखना, इतनी चीज़ें यहाँ पे याद रखनी। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? नहर कर के उपयोग पर जुर्माना। नहर कर लगाना नहीं था, इसको ध्यान में रखना। उनके उपयोग पर जुर्माना 4033 का जब जुर्माना लगाया तब इन लोग भड़क के क्या किए, आंदोलन को किए। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में 1920 में हुए कंडेल नहर सत्याग्रह के नेता कौन थे? अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया, पंडित सुंदरलाल शर्मा जी, माधवराव सप्रे जी, नारायण राव मेघावाले जी या छोटेलाल श्रीवास्तव जी। तो इसको बता सकते हैं आप लोग कौन कौन आएँगे? तो पंडित सुंदरलाल शर्मा जी, नारायण राव मेघावाले जी और छोटेलाल श्रीवास्तव जी। माधवराव सप्रे जी का यहाँ पे कोई काम नहीं था। और अब अगर आप ध्यान से देखें तो ये तीनों जो नाम है वो कहाँ से संबंधित थे? धमतरी जिले से संबंधित थे और तीनों लोग ही पार्टिसिपेट किए थे इस आंदोलन में। माधवराव सप्रे का नाम नहीं मिलता है यहाँ पे। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? एक, तीन और चार। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने 1920 में बीएनसी मिल राजनांदगांव में श्रमिक हड़ताल का सफलतापूर्वक नेतृत्व किया था? देखिए, बीएनसी मिल क्या है? बंगाल नागपुर कॉटन मिल है। बंगाल नागपुर कॉटन मिल है जो उन्नीस सौ बयानवे में स्थापित हुआ था। खैर, इसकी हिस्टोरिकल चीज़ें बहुत अलग है। उन्नीस सौ बयानवे में स्थापित हुआ, फिर संतानवे में इसका नेम चेंज हुआ, बीएनसी मिल हुआ, सीपी मिल से बीएनसी मिल हुआ, वो सब चीज़ें आप लोग जानते होंगे। 1920 में बीएनसी मिल में एक आंदोलन हुआ था, ठीक है, जिसके नेतृत्व करता थे ठाकुर प्यारेलाल जी। एक्चुअल में बीएनसी मिल में जितने भी आंदोलन हुए हैं, तीन आंदोलन हुए हैं। एक हुआ है बीस में, 1920 में, दूसरा हुआ है 1924 में और तीसरा हुआ है 1937 में। तीनों को याद रखना है आप लोगों को। पहला हुआ है 1920 में, दूसरा हुआ है 1924 में और तीसरा हुआ है 1937 में। तीनों में कुछ ना कुछ विशेषता रही है और कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स रहे हैं जो आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है। तीनों के नेतृत्वकर्ता कौन है भैया? ठाकुर प्यारेलाल, इसको तो भूलना ही नहीं है।
ठीक है, ठाकुर प्यारेलाल, ये तो एक नाम आप लोग को जुबानी याद रखनी है। दूसरा महत्वपूर्ण चीज, हमारे राष्ट्रीय मजदूर नेता छत्तीसगढ़ आए थे पहले, जो पहला मजदूर आंदोलन हुआ था उसमें, ठीक है, 1920 में जो बीएनसी मजदूर आंदोलन हुआ था उसमें कौन आए थे? वीवी गिरी आए थे। वीवी गिरी का आगमन हुआ था, जो आगे चलकर भारत के राष्ट्रपति भी बनते हैं। और यह जो आंदोलन हुआ था 1920 में, ठीक है, इससे रिलेटेड ये चीजें याद रखनी है। दूसरा, 1924 में जब आंदोलन हुआ था तो इसका कारण भी पूछा जाता है, तो इसका कारण जो रहता है, इन लोगों से बहुत ज़्यादा काम लिया जाता है, ठीक है, जो काम के घंटे रहते हैं बहुत ज़्यादा रहते हैं, इन सब चीज़ों की मांग करते हैं, वेतन में वृद्धि, ये छोटी छोटी ये जो ये यही जो मांग रहती है इस आंदोलन का प्रमुख कारण रहती है, ठीक है। 1924 में जब हुआ तो 1924 में यह आंदोलन थोड़ा सा उग्र हो गया था। इसका प्रमुख कारण क्या था, एक अंग्रेज अधिकारी रहते हैं, वो क्या करते हैं, मजदूरों एक भोजन की व्यवस्था कराई गई रहती है, तो भोजन में जो थाली जो रखी रहती है उसको एक अंग्रेज अधिकारी क्या कर देता है, लात मार देता है। तो उससे गुस्सा के जो वहाँ के जो मजदूर रहते हैं वो उनको मारने का प्रयास करते हैं और एक एक भ्रष्टा एक भ्रष्ट एक अधिकारी रहते हैं बाबू गंगाधर, उनको वो क्या कर देते हैं, उनको मार तमाचा मार देते हैं उनको, ठीक है। तो क्या कर देते हैं, यही सब चीज़ अंग्रेजों के लिए कारण बन जाता है और वो क्या कर देते हैं, मजदूरों को, कुछ मजदूरों को गिरफ्तार करा लेते हैं। तो यही चीज़ें एक उग्र रूप में, उग्र रूप ले लेती है इस आंदोलन का। और इसमें इस उग्रता को देखते हुए जो ब्रिटिश गवर्नमेंट रहती है वो क्या करती है, ठाकुर प्यारेलाल को राजनांदगांव से निष्कासित कर देती है। तो याद रखना, दूसरा जो आंदोलन था मजदूर आंदोलन, उसमें क्या हुआ था, ठाकुर प्यारेलाल का निष्कासन हुआ था। तीसरा में याद रखना, तीसरा जो आंदोलन हुआ था, वेतन में 10% कटौती हुई थी उस समय, ठीक है, उसके कारण यह आंदोलन हुआ था 1937 का। तीनों के नेतृत्वकर्ता कौन थे, ठाकुर प्यारेलाल थे। और इसमें सहयोगी कौन थे, सखाराम रुईकर जी थे तीसरे आंदोलन में। तो तीन चीजें आप लोगों को याद रखना है यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं, छत्तीसगढ़ के सबसे पुराने उद्योग Bengal Nagpur cotton textile mill की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ बैसठ, बहत्तर, बयासी या फिर अठारह सौ बयानवे। तो इसको तो मैंने थोड़ी देर पहले बताया, अठारह सौ बयानवे में इसकी स्थापना हुई थी। सीपी मिल्स के नाम से जाना जाता था। मुंबई की एक कंपनी थी मैकवेथ ब्रदर, उन्होंने यह कंपनी खरीदी थी सबसे पहले अठारह सौ बयानवे में। फिर अठारह सौ संतानवे में सावालिस कंपनी ने इसको खरीदा और इसका नाम जो है वो चेंज कर दिया। किस नाम से? इसका नाम चेंज करके क्या रख दिया, बंगाल नागपुर कॉटन मिल, ठीक है। उन्नीस सौ अठारह सौ संतानवे माफ करना, अठारह सौ बयानवे में इसकी स्थापना हुई थी। इसका सही आंसर हो जाएगा अठारह सौ बयानवे, ठीक है। किसने खरीदा था? मैकवेथ ब्रदर्स ने, जो कि मुंबई की एक कंपनी है। फिर सावालिस ने इसको खरीदा अठारह सौ संतानवे में। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं।
राजनांदगांव रियासत में सीपी कॉटन मिल की स्थापना के समय कहाँ के शासक, शासक कौन थे वहाँ के? ठीक है, राजनांदगांव में ये मिल स्थापित है, तो ऐसा पूछा जाता है कि राजनांदगांव रियासत के राजा कौन थे इस समय, तो ध्यान में रखना है। यहाँ पे आपके पास विकल्प है बलराम दास जी, रामदास जी, घासीदास जी, प्रहलाद दास जी। तो यहाँ पे याद रखना राजनांदगांव रियासत के इस समय राजा रहते हैं बलराम दास जी। कौन रहते हैं? बलराम दास जी यहाँ पे रियासत के राजा रहते हैं राजनांदगांव रियासत के। अगला प्रश्न देखते हैं, गांधी जी के प्रथम छत्तीसगढ़ प्रवास में उनके साथ कौन आए थे? ठीक है, आपके पास विकल्प है विनोबा भावे जी, राजेंद्र प्रसाद जी, शौकत अली जी और चितरंजन दास जी। देखिए इसमें पूरी कहानी क्या रहती है, महात्मा गांधी प्रवास को लेकर हमेशा प्रश्न पूछा जाता है पेपर में, ठीक है, उससे रिलेटेड हम कुछ चीजें पढ़ लेते हैं यहाँ पे। महात्मा गांधी का प्रथम प्रवास, महात्मा गांधी का प्रथम प्रवास, ठीक है, दो बार प्रवास हुआ है, एक बार 1920 में छत्तीसगढ़ आए हैं वे और दूसरी बार 1933 में आए हैं। तो प्रथम प्रवास में याद रखना 20 से 22 दिसंबर 1920 में वो छत्तीसगढ़ आए थे, 20 से 22 दिसंबर 1920 के मध्य। सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो ये याद रखना है। दूसरा, आने का कारण क्या था? कंडेल नहर सत्याग्रह में भाग लेने के लिए आए थे, लेकिन उनके आने से पहले ही यह आंदोलन समाप्त हो चुका था। ये आए कहाँ पे सबसे पहले? तो सबसे पहले रायपुर आते हैं 20 दिसंबर को, ठीक है। उसके बाद कहाँ जाते हैं? धमतरी जाते हैं, फिर कुरुद जाते हैं और कुरुद के बाद फिर से रायपुर आते हैं और रायपुर के बाद नागपुर अधिवेशन में भाग लेने चले जाते हैं, नागपुर अधिवेशन में भाग लेने चले जाते हैं। अब यहीं पे कुछ कुछ घटनाएं हैं जो याद रखनी है आप लोगों को। सबसे पहले कहाँ पे आए? रायपुर में आए, और रायपुर में जब आए तो गांधी चौक में इन्होंने आम सभा को संबोधित किया। कहाँ पे? 20 दिसंबर को इनका आगमन हुआ रायपुर में और गांधी चौक में इन्होंने आम सभा को संबोधित किया। फिर वे 21 दिसंबर को कहाँ जाते हैं? धमतरी जाते हैं, जहां वे कंडेल नहर सत्याग्रह की सफलता के लिए बधाई देते हैं लोगों को और एक आम सभा को संबोधित करते हैं मकई बंद चौक में, मकई बंद चौक में। और ध्यान देना, धमतरी में ही बाजीराव कृदंत, बाजीराव कृदंत जो है वो पाँच सौ रुपए देते हैं तिलक स्वराज फंड के लिए। तिलक स्वराज फंड एक्चुअल में राष्ट्रीय आंदोलन को आगे ले जाने के लिए एक फंड बनाए रहते हैं, ठीक है। तो उस फंड के लिए बाजीराव कृदंत कितने पाँच सौ रुपए देते हैं महात्मा गांधी जी को। इसके बाद वे कुरुद जाते हैं। कुरुद में कुछ खास हुआ नहीं है। रायपुर में याद रखना, रायपुर में वे आनंद समाज वाचनालय, आनंद समाज वाचनालय, वाचनालय में महिलाओं को संबोधित करते हैं, महिलाओं को संबोधित करते हैं यहाँ पे। कहाँ पे? आनंद समाज वाचनालय में रायपुर के यहाँ पे संबोधित करते हैं। महिलाएं क्या रहती है, वो भी तिलक स्वराज फंड के लिए दो हजार रुपए का गहना महात्मा गांधी जी को समर्पित करती है। ठीक है, तो ये चीजें आप लोगों को याद रखनी है। फिर वहां से वो नागपुर अधिवेशन में भाग लेने के लिए चले जाते हैं। तो ये कुछ चीजें हैं जो आप लोगों को याद रखनी है महात्मा गांधी के प्रथम प्रवास को लेकर। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि उनके साथ कौन आए थे, उनके साथ याद रखना सहयोगी थे, सहयोगी थे मौलाना शौकत अली, मौलाना शौकत अली। ये नाम आप लोग को भूलना नहीं है, कई, कई बार पेपर में आ चुका है। तो गांधी जी के प्रथम प्रवास में उनके साथ सहयोगी कौन थे? मौलाना शौकत अली। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। इस राज्य में प्रथम आगमन के दौरान महात्मा गांधी ने रायपुर में निम्नलिखित में से किस स्थान पर महिलाओं की सभा को संबोधित किया था? लॉरी स्कूल मैदान, आनंद समाज वाचनालय के समीप, रावा भाटा या बूढ़ा तालाब के पास? तो मैंने थोड़ी देर पहले ही बताया, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आनंद समाज वाचनालय, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 20 दिसंबर कौन सा कथन पूछा जा रहा है यहाँ पे, सही है। 20 दिसंबर 1920 को महात्मा गांधी का छत्तीसगढ़ के रायपुर में आगमन हुआ। 21 दिसंबर को धमतरी पहुंचे, जहां एक जनसभा को संबोधित किया। रायपुर में उन्होंने आनंद समाज वाचनालय में महिलाओं की सभा को संबोधित किया। तो इसका कथन क्या क्या सही है वो बताइए आप लोग। तो तीनों कथन बिल्कुल सही है, तीनों कथन के बारे में मैं बता चुका हूं। 20 दिसंबर को वो रायपुर पहुंचते हैं, 21 दिसंबर को धमतरी जाते हैं, ठीक है, जहां वो एक मकई बंद चौक में एक जनसभा को संबोधित करते हैं और रायपुर में महिलाओं को संबोधित करते हैं। कहाँ पे? आनंद समाज वाचनालय में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तीनों कथन सही है। फिर देखते हैं आज का अंतिम क्वेश्चन। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन महात्मा गांधी की प्रथम छत्तीसगढ़ यात्रा के संबंध में सत्य है? महात्मा गांधी सितंबर 1920 में पंडित सुंदरलाल शर्मा के साथ रायपुर आए। ठीक है, उनकी छत्तीसगढ़ यात्रा का उद्देश्य असहयोग आंदोलन के लिए लोगों का समर्थन प्राप्त करना था। उन्होंने कंडेल ग्राम जाकर नहर के लिए सत्याग्रह करने वाले लोगों का समर्थन किया। उन्होंने लोगों के खिलाफत आंदोलन को समर्थन देने की प्रा-, प्रार्थना की। तो सत्य पूछ रहा है यहाँ पे। ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था ये।
इसमें फंसने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो सकते थे। देखिए, महात्मा गांधी सितंबर 1920 में पंडित सुंदरलाल शर्मा के साथ रायपुर आए। नहीं आए थे वो पंडित सुंदरलाल शर्मा 2 दिसंबर को उनके मिलने गए थे, लेकिन वो आए कब थे? 20 दिसंबर को, ठीक है। तो ये पहला कथन बिल्कुल गलत है। दूसरा कथन क्या बोल रहा है? उनकी छत्तीसगढ़ यात्रा की, यात्रा का उद्देश्य असहयोग आंदोलन के लिए लोगों का समर्थन प्राप्त करना था। ये बिल्कुल सही कथन है। असहयोग आंदोलन हम लोग कल की क्लास में पढ़ेंगे, लेकिन असहयोग आंदोलन की पृष्ठभूमि 1920 में कंडेल नहर सत्याग्रह से ही शुरुआत हो गई रहती है। 1920 में, ठीक है, कांग्रेस के अधिवेशन में असहयोग आंदोलन को शुरू करने का, करने की बात करी जाती है, लेकिन उसके पहले ही महात्मा गांधी क्या करते हैं, अलग-अलग जगह जा पर जा करके असहयोग आंदोलन में शामिल होने के लिए लोगों को, लोगों का समर्थन प्राप्त करने की कोशिश कर, कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे नागपुर अधिवेशन जब होने वाला रहता है असहयोग आंदोलन के लिए, तो उसके पहले वो कहाँ आते हैं, कंडेल ग्राम आते हैं, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, यहाँ की लोगों को बताते हैं असहयोग आंदोलन के बारे में और लोगों को जुड़ने के लिए वो क्या करते हैं, प्रेरित करते हैं। तो दूसरा कथन बिल्कुल सही कथन है। तीसरा जो कथन लिखा हुआ है वो तो आप लोग वैसे एलिमिनेट कर सकते हो। उन्होंने कंडेल ग्राम जाकर नहर के लिए सत्याग्रह करने वाले लोगों का समर्थन किया। याद रखना यहाँ पे समर्थन नहीं किया था, वो तो समाप्त ही हो गया था। वहां पे उन्होंने लोगों को धन्यवाद दिया और लोगों को प्रोत्साहित किया, ठीक है, कि आपने सफलतापूर्वक इस आंदोलन का संचालन किया। तो समर्थन किया, ऐसा कोई वहां पे कुछ भी नहीं हुआ था। उन्होंने लोगों से खिलाफत आंदोलन को समर्थन देने की प्रार्थना की थी, ये भी ऐसा कुछ खिलाफत आंदोलन से रिलेटेड था ही नहीं कुछ, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने आज देखा अठारह की क्रांति से लेकर कंडेल नहर सत्याग्रह 1920 तक और महात्मा गांधी के प्रवास, इन, इनके बीच में 1920 और अठारह की क्रांति के बीच में जितनी भी घटनाएं महत्वपूर्ण हुई है उनको हमने पढ़ने का प्रयास किया, उससे रिलेटेड महत्वपूर्ण फैक्ट हमने आज जाने। नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे 1920 के बाद असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, ठीक है, इन सब चीज़ से, इन सभी आंदोलनों से रिलेटेड क्या महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं और क्या-क्या फैक्ट आप लोगों को याद रखने हैं। एक्चुअल में ये क्या है, आप लोगों के लिए एक रिवीजन क्लासेस है जो आप लोग को हेल्प करेगा आने वाले एग्जाम्स में, ताकि आप लोग कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट आप लोग के दिमाग में रहे और तुरंत आप लोग उसको एग्जाम हॉल में बना के आ सको, ठीक है। आशा करता हूँ कि ये क्लास आप लोगों को अच्छी लगी होगी, पढ़ते रहिए अच्छे से, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।